हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? जैसा कि आप सब जानते हैं कि Canada में जो सबसे डिफ़िकल्ट है वो है यहाँ की विंटर सर्वाइव करना। तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे इस विंटर में आप अपने आप को सेफ रख सकते हैं और वार्म रख सकते हैं। सो कहीं मत जाइएगा और ये वीडियो को एंड तक देखिएगा। सो गाइस, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि Canada की विंटर सबसे ज़्यादा डिफ़िकल्ट होती है, तो इसीलिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है कि यहाँ पे हमें प्रॉपर गियर ख़रीदना है। प्रॉपर गियर में क्या-क्या आता है वो हम अभी कुछ देर में बात करेंगे। यहाँ पर टेम्परेचर जो है वो approximately minus twenty two minus thirty होता है। ये मैं टोरंटो की बात कर रहा हूँ। अगर आप थोड़ा नॉर्थ में चले जाते हैं या आप अल्बर्टा की तरफ चले जाते हैं तो टेम्परेचर और ड्रॉप करता है, जहाँ पर कि आपका जनवरी टू मार्च तक एवरेज टेम्परेचर माइनस थर्टी या इवन उससे भी थोड़ा ज़्यादा रहता है। सो, इसी के लिए यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप प्रॉपर गियर परचेस करें, आप थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट करें और आप प्रॉपर अपनी जैकेट्स, अपने बूट्स लें। सबसे पहली चीज़ जो आपके पास होनी चाहिए वो है Winter Jacket. तो Winter Jacket दो तरीके की आती हैं, एक थोड़ी फ्लफ़ी जैकेट्स होती हैं और एक पार्का जैकेट होती हैं जो कि आपकी actual minus twenty, minus twenty five degrees में चलती हैं। सो, इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको देखनी चाहिए वो है कि ये डाउन की है, डाउनफिल है या ये सिंथेटिक है, जैसे कि पॉलिएस्टर है या कुछ और है। So down is obviously better कि डाउन फेदर है तो ये आपका गूस का फेदर से बनती है, और सिंथेटिक है that is man made polyester है तो वो आपकी थोड़ी कम वार्म होती है। बट डाउन की जैकेट थोड़ी एक्सपेंसिव होती हैं, तो इसीलिए जो मेनली जो जैकेट्स आती हैं which are in range of two hundred to three hundred dollars which a lot of people can basically go with, तो उसमें आपका twenty percent down, fifteen percent down ऐसा होता है, बाकी पॉलिएस्टर होता है and they are also pretty good. जो इन जैकेट्स में आपको दूसरी चीज़ देखनी होती है वो है कि इसका फिल पावर कितना है। तो जो इनका फिल पावर आता है वो कुछ इस तरीके से आता है, four hundred, five hundred, six hundred, seven hundred and all. So जो एक रिकमेंडेड फिल पावर है जो एक अच्छी Winter Jacket में होता है that is somewhere around six fifty fill, seven hundred fill. तो जितना ज़्यादा आपका फिल पावर होगा वो जैकेट आपकी उतनी ही ज़्यादा गर्म होगी और उतनी ही इफेक्टिवली चलेगी। थर्ड थिंग जो आपको अपनी Winter Jacket में देखनी चाहिए वो है कि ये कितना टेम्परेचर सपोर्ट करती है। मैक्सिमम ब्रांड्स हमें टेम्परेचर नहीं गाइड करते कि ये कितना टेम्परेचर होता है। कुछ ब्रांड्स ऐसे होते हैं जो जो लिख के देते हैं कि whether it will survive minus twenty, minus thirty, but कुछ ब्रांड्स ऐसे होते हैं जो आपको नहीं बताते। तो उसमें आप क्या कर सकते हैं, तो जब भी आप शॉपिंग करने जाएं तो आप शॉपकीपर से पूछ सकते हैं कि ये कितने टेम्परेचर तक सपोर्ट कर सकती है। यूजुअली वो आपको बता देंगे।
अनदर थिंग जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है वो ये देखना कि वेदर ये वाटर रेजिस्टेंट है या वाटर प्रूफ है, क्योंकि ये तो मान के चलिए कि अगर आप कनाडा में हैं और टोरंटो में या ऐसी किसी जगह पर हैं तो यहाँ पर स्नोफॉल ऑलमोस्ट एवरी डे होता है, at least three to four times in a week तो होता ही है। सो इट इज़ बेटर कि आपकी जो जैकेट हो वो वाटर प्रूफ हो या at least a very good water resistant jacket होनी चाहिए। सो, एक और चीज़ जो आपको देखनी है वो है कि यह वेदर ये विंड रेजिस्टेंट जैकेट है या नहीं है। तो ये आप ज़रूर देखिए क्योंकि it's very windy over here. अगर आप वेदर पे या एक्यू वेदर पे चेक करेंगे सो यू विल सी कि यहाँ पे फोर्टी फिफ्टी किलोमीटर्स की स्पीड पे विंड आराम से चलती है। सो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको जैकेट में ध्यान कर रखनी है। सो अब हम डिस्कस करेंगे कुछ ऐसे ब्रांड्स जो आप कंसीडर कर सकते हैं फॉर परचेजिंग योर जैकेट। ये पूरी लिस्ट नहीं है ब्रांड्स की, but these are the most common brands that are available in Canada. Number one पे आता है कैनेडा गूस। जैसा कि अब आप लोग हंस रहे होंगे मेरे ऊपर कि कैनेडा गूस इज सबसे महंगा ब्रांड है, काइंड ऑफ इसकी जो जैकेट्स आती हैं they come somewhere around thousand plus dollars. So it is obviously not recommended for students और जो अभी इनिशियली पीआर पे आए हैं या कनाडा में सेटल हो रहे हैं। बट हाँ, कैनेडा गूस एक सबसे अच्छा ब्रांड है जिसकी जैकेट सबसे ज़्यादा गर्म होती हैं। So in case you can afford it, you should definitely buy it. It is worth for ten years at least. वो दस साल तक उस जैकेट को कुछ नहीं होता। दूसरी जो सिमिलर रेंज में जैकेट आती हैं वो भी जो कनाडा मेड हैं, उसमें एक आता ही है आपकी रुटसैक, वो ब्रांड बहुत अच्छा है, और एक आती है आपकी आर्कटेक्स, ये भी बहुत अच्छा ब्रांड है। इनकी जो जैकेट्स है ये समवेयर अराउंड सिक्स हंड्रेड टू एट हंड्रेड की रेंज में आती है। This is also very expensive. अब हम धीरे धीरे और नीचे जो जैकेट्स के ब्रांड पे आते हैं। उसके बाद जो आपका ब्रांड आता है वो है North Face, Columbia and Mountain Warehouse. इनकी जैकेट्स कुछ समवेयर अराउंड 200 टू 300 आती है। Columbia में बहुत बार आपको अच्छी डील्स मिल जाती हैं। मैं अभी कुछ स्टोर्स के नाम भी लिखूंगा जहां पे आप जाके चेक कर सकते हैं। आपको अगर ब्लैक फ्राइडे तक आप वेट कर सकते हैं in case you have a good jacket from your home country और आपने पहले कोई जैकेट ले रखी है तो it's well and good, wait until then. Otherwise if you want, क्योंकि अभी इस बार का बताया जा रहा है कि इस बार कनाडा में काफ़ी स्नो स्टॉर्म्स आने वाले हैं, सो जो विंटर्स हैं आई गेस कि वो नवंबर से ही स्टार्ट हो जाएंगी। So at least you should have a good jacket. Apart from that there are other brands also. One of the very good brand is Eddie Bauer. Eddie Bauer की जो जैकेट है वो one fifty two hundred ish rates में आती हैं and which is very good, which can easily survive your winters. एक और चीज़ है जो आप कर सकते हैं, if you have Costco membership और आपके किसी फ्रेंड के पास Costco मेंबरशिप है तो Costco में काफ़ी जैकेट्स अच्छी मिल जाती हैं। जैसे एक ब्रांड है जो रुटसक का सब ब्रांड है, एल्टेनॉयर, उसका Costco से टाई अप है। So they sell their jackets at one fifty to two hundred dollars on discount. So sometimes आपको फुल रेट पे मिलेगा which is like two fifty to three hundred, और समटाइम्स आपको डिस्काउंटेड प्राइस पे मिलेगा which is one fifty to two hundred, which is a very good price for that sort of jacket. वो आपकी आराम से विंटर सर्वाइव कर सकती है।
अब हम आते हैं दूसरी चीज़ पर जो है Winter Boots. क्योंकि आपको रोड पे चलना है, so you have to walk through the snow, through the ice. Temperature minus fifteen, minus twenty होता है। स्नो का जब पानी बनता है तो वो आइस बन जाता है and it becomes very slippery. So जो आपके नॉर्मल शूज़ हैं वो काम करना बंद कर देते हैं। You will, you can slip, वो आपके वेट हो सकते हैं। और तीसरी चीज़ क्या है कि उसमें आपका स्नो अंदर जाएगी। So you need to buy winter shoes. तो winter shoes में भी आपके लिए दो चीज़ें जो सबसे इंपॉर्टेंट होती है वो यही है कि वो एक तो वाटर प्रूफ होने चाहिए और दूसरी चीज़ जो है कि वो आपके इंसुलेटेड होने चाहिए। Please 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 make sure आप ये गलती कभी मत करिएगा कि आप कोई ऐसी जाएं और फोर्टी फिफ्टी डॉलर्स में कोई ऐसे शूज़ ले लें जो इंसुलेटेड नहीं है। हंड्रेड डॉलर्स के आसपास काफ़ी अच्छे अच्छे शूज़ मिलते हैं, Walmart में भी मिलते हैं, और अगर आपको और ब्रांड्स में देखने हैं तो वो भी अभी मैं डिस्कस करूँगा। बट आप प्लीज़ ये मेक श्योर करें कि जो भी आप शूज़ ले रहे हैं वो आपके इंसुलेटेड हों। कभी-कभी बहुत अच्छी डील्स मिल जाती है, जैसे कि अभी मैं अपने एक फ्रेंड्स के साथ गया था, उसको Columbia में इंसुलेटेड शूज़ फोर्टी डॉलर्स में मिल गया। क्या रीज़न था कि उनके पास सिर्फ एक पेयर शूज़ का बचा हुआ था, कोई साइज़ नहीं था, जो उन्होंने सैंपल में रखा हुआ था वो शूज़ का लास्ट पेयर था, तो वो उनको सेल करना था, लास्ट ईयर का मॉडल था। तो जस्ट इमेजिन कि उनको उसको वो टू हंड्रेड डॉलर्स या वन सेवेंटी डॉलर का शू का पेयर फोर्टी डॉलर्स में मिल गया। सो कभी-कभी आपको अनबिलीवेबल डील भी मिल जाती है, तो बट मेक श्योर कि आप अच्छे शूज़ लें। सो जो शूज़ के ब्रांड जो पॉपुलरली अवेलेबल हैं कनाडा में, जिनकी रेंज समवेयर अराउंड 150 टू 200 के आसपास आती है, है ना। और अगर आप जैसे अगर आप किसी सेल पे लेते हैं, कोई अच्छी डील मिल जाती है तो आपको वो हंड्रेड ट्वेंटी, हंड्रेड थर्टी भी मिल सकता है। तो वो है कैमिक के आते हैं, Pajar के आते हैं, सोरेल के आते हैं, कूगर के आते हैं। तो ये सारे आपके कैनेडियन ब्रांड्स हैं जो जूते बनाते हैं, because they are doing it for years, they have that experience, so they make very very good shoes. So they are most recommended brands over here in Canada. बहुत सारे और ब्रांड्स भी हैं, बट ये जो जनरली अवेलेबल होते हैं वो ब्रांड्स की मैं आपसे बात कर रहा हूँ। और उसके अलावा जो पॉपुलर अदर ब्रांड्स हैं वो है Timberland. सो उनके काफ़ी अच्छे जूते आते हैं जो अगर आप ऑफिस में जाते हैं तो आप ऑफिस में भी पहन सकते हैं। They are very good shoes, very good looking shoes. The only disadvantage is that they are heavy in weight, थोड़ा सा उनका वेट ज़्यादा होता है। जस्ट लाइक अगर आप इंडिया में शॉपिंग करते हैं तो जैसे वुडलैंड के जूते जो थोड़े से हैवी होते हैं, in the same way Timberland यहाँ पर होता है। Apart from that Columbia is a very good brand. तो Columbia के शूज़ बहुत अच्छे हैं, मैंने लास्ट ईयर लिए थे, मुझे बहुत अच्छे लगे, मैंने अपनी वाइफ के लिए भी लिए और मैं अपने फ्रेंड्स को भी रिकमेंड करता हूँ कि वो Columbia के शूज़ लें। They are very good, they are like 200 gram insulation as well as they have some Omnitech, there is a patented technology of Columbia. तो ये उसको उस टेक्नोलॉजी के अंदर आते हैं जो कि आपका हीट को रेडिएट नहीं होने देते बाहर, तो वो जो आपके पैर की गर्माहट होती है वो शूज़ के अंदर ही रहती है। तो that is very good. So this is the second thing that you should definitely buy in the winter. Now coming on to the next thing, सो Winter jacket ही नहीं है जो सिर्फ आप पहन के अपनी पूरी विंटर सर्वाइव कर लेंगे कि आपने एक टी शर्ट पहनी और उसके ऊपर Winter Jacket पहनी। So you have to be in layers. So layers में जो अब अगले पार्ट आते हैं वो है कि आपको अंदर की एक लेयर चाहिए which you have to wear inside a jacket, जो आपको वार्म रखेगी। तो वो है या तो आप एक Sweater परचेज करिए अच्छा सा, या आप एक कोई Hoodie परचेज करिए। बहुत ब्रांड्स हैं Sweater और हुडीज़ की, हर ब्रांड में आती है। नॉर्मल वुलन Sweater ले सकते हैं या फ्लीस वाली Hoodie ले सकते हैं, तो आप वो परचेज़ कर सकते हैं। और उसके अंदर डेफिनेटली आप एक वार्मर परचेज़ करिए। So if you are purchasing your warmer from home country it is good, otherwise Walmart से आप परचेज कर सकते हैं, बहुत सारे ब्रांड्स हैं वार्मर के। I recommend Uniqlo, so मैंने वहीं से परचेज़ किया था। उसके अलग अलग मॉडल आते हैं, like they have ultra warm, they have medium warm and they have normal warmers. Then next come is your hands. So for hands it is recommended to buy gloves and और Mittens. So Mittens क्या होते हैं जिसमें आपकी फिंगर अलग नहीं हो पाती है। सो Mittens ज़्यादातर एक्सपेंसिव में आते हैं, जब आपको पूरे टाइम अपना हाथ बाहर रखना है तो आप Mittens पहनते हैं, अदरवाइज Gloves आते हैं। अच्छे एक्सपेंसिव Gloves जो आते हैं जो हर ब्रांड में इन्हीं सब में मिल जाएंगे, लाइक Mountain Warehouse या आपके Eddie Bauer हो गया या आपका Columbia हो गया, किसी भी ब्रांड में आप जाएंगे आपको सब में मिल जाएंगे। तो ये आपके जो अच्छे Gloves आते हैं ये फिफ्टी टू सिक्सटी डॉलर्स के बीच में लाई करते हैं। और एक नॉर्मल Gloves जैसे आप Uniqlo में लेते हैं, लेट्स एज्यूम कि आपको जस्ट अपना फ़ोन पे एक बार गूगल मैप्स देखना है या कोई कॉल आई तो आपको दो मिनट के लिए फ़ोन पिक करना है, या आप गाड़ी में जा रहे हैं जस्ट आपको Gloves चाहिए थोड़ा सा आउटडोर के लिए, इन दैट केस वो ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव डॉलर के आसपास आपको ईजिली Gloves मार्केट में मिल जाएंगे। Apart from that you definitely need a beanie, a hat, टोपी जैसे जिसको हम इंडिया में बोलते हैं, तो वो आपको चाहिए ही चाहिए, क्योंकि आपकी जैकेट में जो हैट होती है उसमें हवा जाती है अंदर, तो आपके सर पे आपके कान में हवा लगेगी ही लगेगी। So either you should buy ear muff और you should buy that hat, definitely please do that. Apart from that अगर आपको नेक पे थोड़ा ज़्यादा ठंड लगती है, so what you can do, you can cover your neck and your mouth area. एक आप स्कार्फ खरीद सकते हैं, और अगर आप इंडिया से आ रहे हो तो आप ये स्कार्फ ला सकते हो, बहुत सस्ते मिल जाएंगे वहाँ पर। यहाँ पर ये टेन टू फिफ्टीन डॉलर में मिलते हैं। मैंने डॉलरामा से परचेज़ करी थी, अपनी जो बीनी परचेज़ करी थी last year, so that costed me around four, four, four dollars, क्योंकि डॉलरामा में मैक्सिमम प्राइस फोर डॉलर्स होता है। तो anything that you are getting from Dollarama, buy that, it is very good. ठीक है, अब हम आते हैं कि Socks पे। So even though you are buying winter shoes but still it is recommended कि आप वार्म Socks लें। जैसे आपकी वूलन Socks आती हैं तो ऐसे यहाँ पे वार्म Socks भी आती हैं जो थोड़ी सी आपकी थर्मल टाइप की होती हैं, बिकॉज माइनस ट्वेंटी, माइनस ट्वेंटी फाइव में जब आप बाहर रहते हैं तो, और जब आइस आपके जूते पे परमानेंट रहती है तो वो पैर आपका अंदर ठंडा हो जाता है। सो आप वार्म, मैंने Socks ली थी but I did not wear that often. मैंने नॉर्मल्स, क्योंकि मैं यूजुअली गाड़ी में ही चलता था या मैं बाहर थोड़ा बहुत ही वॉक करता था, तो मुझे इतनी Socks की ज़रूरत लगी नहीं, तो मैंने नॉर्मल थिक Socks ली थी जो मैंने पूरे टाइम पहनी। Otherwise warm socks are also recommended. So these are the things जो आपको चाहिए ही चाहिए। अपार्ट फ्रॉम दैट, अगर आपकी बाहर स्नो में वॉकिंग ज़्यादा है, सो आई वुड रिकमेंड आप Snow Pants लें। सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम जो थर्मल के साथ आती है वो ये है कि थर्मल्स आप जीन्स के नीचे नहीं पहन सकते, बिकॉज अगर आप ऑफिस जा रहे हैं या आप कॉलेज जा रहे हैं तो आप क्या करेंगे, you will not be able to take that out. So आप क्या कर सकते हैं, आप नॉर्मल अपनी ट्राउज़र या जीन्स पहनिए और उसके ऊपर आप स्नो पैंट पहन लीजिए, तो वो आपको थोड़ी सी वार्म लेयर भी एक्स्ट्रा मिल जाती है। That will protect you against water, that will protect you against ice, snow, as well as आपको ठंड नहीं लगेगी, हवा नहीं जाएगी, विंड प्रूफ भी होती है वो। And when you reach your office और कॉलेज, सो आप उसको आराम से उतार सकते हैं। सो ये कुछ है चीज़ें जो आप खरीद सकते हैं। Now you can go to all the brand stores, like जैसे कि आपके नॉर्थ फेस का जो ब्रांड स्टोर है वो अवेलेबल है वॉन मिल्स में, आपका Columbia का जो स्टोर है वो आपका अवेलेबल है टोरंटो प्रीमियम आउटलेट्स में, ब्लू माउंटेन्स में, नायग्रा फॉल्स में। अपार्ट फ्रॉम दैट ये प्रोडक्ट्स आपके और जनरल स्टोर्स में भी मिलते हैं। तो जैसे विनर्स हो गया, मार्शल्स हो गया, इन स्टोर्स में आपके मैक्सिमम ब्रांड्स मिल जाते हैं। मैं लास्ट टाइम गया था तो मुझे Columbia का काफ़ी अच्छा सामान मिल गया था, वहाँ पर Pajar का जैकेट्स मिल गई थी, शूज़ मिल गए थे कामक के। तो ऐसे आपको काफ़ी चीज़ें मिल जाती हैं वहाँ पे। तो डेफिनेटली आप ये स्टोर्स ट्राई करिए और इनमें डील्स भी बहुत अच्छी होती हैं, कभी थर्टी कभी फोर्टी परसेंट डिस्काउंट मिलता रहता है। एंड इनके पास कभी भी कोई फिक्स स्टॉक नहीं होता कि एक ही मॉडल है जो हर बार आएगा। So every every now and then उनके पास डिफरेंट मॉडल आता है। So it's kind of a steal deal, you can get a very good deal. So try the store. Apart from that, Sport Chek is one of the brand जो ये सारी चीज़ें रखता है। विंटर वेयर अच्छा है उनके पास, विंटर शूज़, Winter Jackets हैं, Gloves हैं। But I would still recommend कि आप Walmart भी ट्राई कर सकते हैं। Walmart में भी काफ़ी अच्छा स्टॉक मिलता है and they have their own brands as well, तो उसके प्राइसेस ज़्यादा नहीं होते हैं। Costco is also one of the very good option. अगर आपके पास कोई ऐसा फ्रेंड है जिसके पास Costco का मेंबरशिप कार्ड है, सो डेफिनेटली एक बार आप Costco ज़रूर जाए बाहर शॉपिंग करने से पहले। You will definitely save a lot of money. Apart from that, नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में डिटेल्स दे रहा हूँ कि आप कौन-कौन से ब्रांड्स को रेफर कर सकते हैं। So if you like the content of the video, please like करिए, सब्सक्राइब करिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। Keep watching Toronto Diaries. Thank you.